नमस्कार आज के इस वीडियो में हम साल 2022 के ग्रहन के बारे में बात करने वाले हैं साल 2022 में ग्रहन कबगब लगने वाला है कौन कौन सा ग्रहन जो है भारत में लगेगा ग्रहन का समय क्या रहेगा इन सभी के विसे में हम लोग जानेंगे दोस्तों ग्रहन एक बहुत ही जादा महत्पून घटना होती है ग्रहन के समय बहुत सारे ऐसे सुभकार होते हैं जिसे करने की मनाई होती है जैसे कि ग्रहन के टाइम में कहा जाता है कि कभी भी ग्रीव परवेश, साधी विवा या फिर नए भवन के निर्मान का कार इत्यादी नहीं करना चाहिए तो ऐसे में जो भी लोग बहुत ही जादा महत्पून काम करने की सुर्वात करने जा रहे होते हैं तो वो जो है ग्रहन का समय जरूर देख लेते हैं तो चलिए आज के इस वीडियो की सुर्वात करते हैं दोस्तों आप सबी को बता दे कि पृत्वी और चंद्रमा के बीच सुर्य के आजाने से चंद्रग्रहन और सुर्य और पृत्वी के बीच चंद्रमा के आने से सुर्य ग्रहन लगता है इस दोरान चंड और सुर्य का प्रकास प्रिथवी पर नहीं पहुँच पाता है सुर्य ग्रहन अमावस्या को और चंड ग्रहन पूर्णिमा के दिन लगता है धार्मिक धार्नाय है कि सूतक और ग्रहन के दोरान कोई सुवकार नहीं करना चाहिए इस दोरान राहू और केतु का प्रकोप रहता है जिससे बने काम भी बिगड़ जाते हैं साथ ही कई अनसाब धानिया भी बरतनी होती है जैसे कि ग्रहन के दोरान कहा जाता है कि कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए नहीं पानी पीना चाहिए और साथ ही ग्रहन के समय नहीं भो पूर्ण हो जाता है जो तीस और खगोल सास्तियों की माने तो साल 2022 में दो सुर्य ग्रहन और दो चंद्र ग्रहन लगेंगे इन में कुछ भारत में नजर आएंगे वहीं कुछ भारत में नहीं दिखाई देंगे आईए जानते हैं साल 2022 में कवकव सुर्य ग्रहन और चंद्र ग प Sig Thor पर नज़र आएगा तो ऐसे में भारत में इस ग्रहन का सूतक काल मान नहीं हो ग़ा लेकिन ग्रहन काल मानने होगा दोस्तों आप सवी को बृतादि कि ग्रहनकाल औरिटुल कर lossिक करने की मनाई होती है चलिए जानते हैं साल के पहले सुर्य ग्रहन के समय के बारे में तो आप सुर्य को बता दे कि साल 2022 का पहला सुर्य ग्रहन भारती मानक समय के अनुसार दोपहर 12 बज कर 15 मिनट पर सुरू हो जाएगा और साम में 4 बज कर 7 मिनट पर यह समाप्त होगा तो दोस्तो 30 अपरेल को जो साल का पहला सुर्य ग्रहन लग रहा है वह भारत में भी लगेगा और इसका समय मैंने आप सुर्य को बता दिया यह बारा बज कर 15 मिनट से सुरू हो जाएगा और चार बज कर 7 मिनट पर समाप्त हो जाएगा वहीं अगर हम लोग बात करें साल के दूसरे सुर्य ग्रहन के बारे में तो जो 30 की माने तो साल 2022 का दूसरा सुर्य ग्रहन 25 अक्टूवर को लगने वाला है यह भारत समय तो विस्व के कई देसों में नजर आएगा हाला कि भारत में इसका प्रभावत बेहद आनसिक ही रहने वाला है बात करें अगर समय की तो भारतिये मानक समय अनुसार साम में 4 बज कर 29 मिनट पर यह सुरू हो जाएगा और साम में ही 5 बज कर 42 मिनट पर खत्म हो जाएगा यानि कि यह गरहन बहुत ही जादा छोटा होने वाला है तो साल का दूसरा सुरू गरहन जो की 25 अक्टूबर को लगेगा वह बहुत ही जादा छोटा होगा और साथ ही आनसिक भी रहेगा आनसिक होने की वज़े से इस गरहन में विस्तुतक काल माने नहीं होगा चलिए जानते हैं साल के पहले चंद्रग्रहन के बारे में दोस्तों आप सुभी को बताते कि साल 2022 का पहला चंद्रग्रहन 16 माई को लगने वाला है जो की पहले सुर्ग्रहन के ठीक 15 दिन बार लग जाएगा तो 15 दिनों में 2 ग्रहन पढ़ जाएंगे या भारत समय तुष्व के कई महादेशों में नजर आने वाला है और यह चंद्रग्रहन जो है आंसी ग्रहन नहीं होने वाला है आप सुभी को बताते कि साल 2022 का पहला चंद्रग्रहन जो की 16 माई को लगेगा इसका सूतक काल भी भारत में मान होगा तो ग्रहन लगने से ठीक 9 घंटे पूर सूतक काल शुरू हो जाएंगे तो इस दोरान आप अगर कोई मातपूर नेड़ना लेना चाहते हैं तो वह आपको नहीं लेना चाहिए बात कर एगर हम समय की तो भारती मानक समय के अनुसार यह प्रातक काल 7 बचकर 2 मिनट पर सुरू हो जाएगा और दोपर 12 बचकर 20 मिनट पर समाप्त होगा चलिए जानते हैं साल के दूसरे चंद घंट के बारे में साल 2022 का दूसरा चंद घंट 8 नवंबर को लगने वाला है यह भारत समय तो विश्व के कई महादेशों में नजर आएगा हाला कि भारत में भी इसका परवाव जो है रहने वाला है आसान सब्दों में कहे तो साल 2022 का दूसरा चंद घंट में भी सुतक काल जोग वहमान रहेगा यह पूर्न चंद घंट होने वाला है बात करेंगर हम समय की तो भारत ये समय के अनुसार या दोपर एक बजगर 32 मेंट पर सुरू होकर साम साथ बजगर 27 मेंट पर खत्म हो जाएगा अता दोनों ही ग्रहन जोए भारत में भी लगेंगे तो दोस्तों साल 2022 का दो चंद घंट घंट जोए भारत में मानने रहेगा तो उम्मिद करता हूँ आपको सारी जानकारी समझ में आ गए होगी तो वीडियो को लाइक चरू कर दिए